आप जैसे कि देख सकते हैं, सभी अभियरती, सभी विद्यारती इस बस में मौझूद है, जो कि JPSC का एक्जाम देकर कि अभी-भी लौट रहे हैं, सभी का जो है कि सेंटर ग्रीडी पड़ा था, ठीक है, और सभी का चेहरे पर अभी तो मुस्कराहट है, लेकिन जैसे इसे स सबाल पुछूँगा, कही ने कहीं, कि मुस्कराहट जो है की फीका पड़ जाएगा, चलिए, मैम सबसे पहले आप से सुरुवात करना चाहेंगी, कैसा फिल कर रहा है, कि अभी पता चल रहा है, कि चत्रा वेगरा से, जो है कि पेपर लिग की मामले सामने आ रही है, निउस क्या मांग कर रहे हैं कि जो मतलब यह पेपर लीक में सामने से उन लोग पर कड़ी करवाई की जाए और इसमें बड़े-बड़े सबसे पहले आपका शुमनाम क्या हुआ सर शुषांति आदव आप कहां से आपका सेंटर कहां पड़ा था गृड़े तो कैसा रहा आपका एक्जाम तो अच्छा था हो जाता इस बार हाँ तो अभी जो है कि नियूज अभी तुरन संग्यान में आया है चत्रा जिला से पेपर लिख का मामला सामने आया है अच्छा एक बच्चे यहां पर असमंजस में है कि सील ठूटा था सील खुला वा था या फिर बच्चे जो है कि मोबाइल में आंसर लेकर के आखर जूम करकर के देख देख करके लिख रहे हैं इस पर आप क्या कहना चाह है अर फिर वापस रहे हैं विरास्ते में जा में तो सरकार को फ़रे यह सोचना चाहिए कि जो लोकल लोग हैं उनको वहीं पर संटर देख एक तो यह संटर करते कि चोड़ी सो जाते एक्जाम हो जाते आपके क्या मांगए हमारी यह मांगए है कि ढांस। तरीके से हूं कि आ जो आ रहा है代 है इस सरकार को चाहिए कि अच्छे तरीके से एगजामें अब हम लोग है सरकार बड़े अपने आपको आदिवाशी हो का नेता कहते हैं इसके मारे में तो सोचे वह तो बहुत लोफ से पैसल आएंगे इतने घंटे दुसरे सेर में कैसे रहेंगे उनके बारे में तो सोचें वह आदिवासियों के सुख चिंतक है और आदिवासी हो जो भी हो पुरे जारकंड के लोगों को परसान करके रखें अच्छा मामला इसा सुनने मार आ रहा है कि फेपर को बेचा गिया लाखो लाखो कड़ोर रुपेया में देखे इस पर मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा क्योंकि मुझे कोई सबूत नहीं पता लेकिन बेवस्ता के बारे में मैं कमेंट जरू करूँगा कि बेवस्ता क की इस बाता आगो बिदार्थी और भी बहुत सारे विधार्ती यह सब्सक्राइब करें रहता है इसके बाद दोग्ञाने में कि लेकर के पेपर लीग किया रहा है इसमें किसका हाथ उसकता है आपको क्या लग रहा है तो मतलब कि आपके क्या मांग जा भी हुआ एक और अभीरती यहां पर है अभी जो है कि एक्जाम जेप्यस्टी का आप देखर करके आ रहे हैं कैसा गया आपका एक्जाम तो बहुत अच्छा गया क्या लग ताइस बार हो जाएगा लिए पर लिख का मामला भी मोबाइल में आया है अब लोग का इंटर तो ठीक ही था कुछ महां दिखकत नहीं था अब अब च्छें करकर के आंसर सीट को देख रहे हैं अब मोबाइल में तो देखने कोँसा ही मिल रहा है तो अभी ऐसा कुछ आपको मामला से आया है कि कहां से लीक हो रहा है तेलेग्राम पर लीक हो रहा है और रशुशल मेडिया पिलाटफॉर्म पर लीख हो रहा ह। है नुढ़ा है लगता है सच में मतलब कि लीक हुआ होगा ये तो सरकार की बात है जहां लीक हो नंचा पहेंगे क्या बात है अब मोबाइल में हम लोग अब है अब है अब हम जैसे जीक पालों तक पीजीटी का कर्जाम बात है अब आप क्या मांग कर रहा है सरकार से इसकी निश्पक्ष रूप से जाच हो और जो सही हो उन पर कारवाई की जाए जो गलत उन पर कारवाई की जाए धन्यवाद आपने देखा बस में सभी जोए की अवेर्थी मौझूद है सभी की फीडा को आप समझ सकते है कि किस प्रकार से अभी इनके रिदय में बेदन हो रही है और ठीक आप सभी जितने भी जारकंट के विदार्थी है जो गिरजवेट धारी है और कहीं न कहीं बेरोजगारी का मार जिल रहे है और इसी बेरोजगारी के मार में जो है कि एक और मार आप लोगों को लगने वाली है हाल ही में जो है कि एक्जाम आप लोगों को संग्यान में आएगा कि एक्जाम फिर से रध हो जाएगा या फिर एक्जाम ना रध हो और कुछ चुनिंदा मुठीवर लोगों मुटिवर विदार्तियों को फाइदा होगा आप अपना कमेंट लिख वेजिए कमेंट सेक्षन में और बताईए कि आप क्या चाहते हैं अगला आपका क्या मांग है धन्यवाद